अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, इस क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। इस क्वेश्चन को खुशी ने भेजा है, यूपी से है, जेई की तैयारी कर रही है। क्वेश्चन बोल रहा है in the arrangement shown in figure the end P and Q of an unstretchable string, ध्यान रखना अनस्ट्रेचेबल स्ट्रिंग है यानी कि इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग है, move downward with uniform speed U। जो पॉइंट P है ये u वेलोसिटी से डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, Q पॉइंट भी u वेलोसिटी से डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है। Pulley A and B are fixed, A और B जो है फिक्स्ड है जी, यहां पर ऐसे कर लो चाहे तो, वो जो मैंने राइट, लेफ्ट साइड में डायरेक्ट, डायग्राम बनाया है फिक्स है जी ये। mass M moves upward, ये जो कैपिटल M है ये अपवर्ड डायरेक्शन में मूव कर रहा है विद अ स्पीड, किस लेट से v स्पीड से कर रहा है, तो इस v को ही हमें कैलकुलेट करना है। लेट से ये जो कैपिटल M है v स्पीड से मूव कर रहा है और ये इस v को ही हमें कैलकुलेट करना है। तो इस सवाल को करने के लिए आपके पास दो तरीके हैं। पहले हम जो है इसको पुली ट्रिक से समझने की कोशिश करते हैं। पुली ट्रिक क्या होती है? वैसे तो बहुत आसान है, इसको टेंशन ट्रिक से भी कर सकते हैं। पहले हम इसको पुली ट्रिक से समझने की कोशिश करते हैं, तो ध्यान से समझेंगे। जैसे ये पॉइंट P है, ये P जो है जब आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में u वेलोसिटी से जाएगा तो आप सोचोगे भाई ये मान लो ये पॉइंट है u वेलोसिटी से नीचे की तरफ जा रहा है, ये पॉइंट u वेलोसिटी से जा रहा है, ये पॉइंट u वेलोसिटी से जा रहा है, ये भी u से जा रहा है, ये भी u से जा रहा है, ये भी u से जा रहा है। आप इस तरह से सोचते हुए जाओगे, ये भी u से जा रहा है, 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 इस तरह से आप सोचोगे। तो इसका मतलब ध्यान से देखो, ये पॉइंट आपके ऐसे लगेंगे कि ये u वेलोसिटी से जा रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही यहां पर भी जब ये वैल्यू, ये जो पॉइंट है Q, ये भी u वेलोसिटी से जा रहा है, तो इसका मतलब यहां पर जितने पॉइंट है वो सब u वेलोसिटी से ऊपर की तरफ जा रहे हैं, ठीक है जी, इस तरह से u वेलोसिटी से जा रहे हैं, ये आप सोचोगे। अब होगा क्या, आप क्या करोगे, अरे ये u है, ये u है, तो आप जो है क्या करने वाले हो, लेट से ये जो मास है ये v वेलोसिटी से जा रहा है, तो आप क्या करने वाले हो इसमें, ये जो u है और ये u है, दोनों का u cos थीटा लेकर के इसको सॉल्व कर लोगे, u two u cos theta is equal to v, तो आपके मजे आ जाएंगे। आप बोलोगे जी ये आ रहा है इसका आंसर, तो v is equal to two u cos theta, ठीक है, कुछ इस तरह से आप सोचने लगोगे, ठीक है। अब, अब होगा क्या यहां पर, अब ये सवाल जो है गलत हो जाएगा, आपका आंसर देखोगे कहोगे अरे आंसर तो कुछ और है, तो ये आंसर जो आपका गलत हो जाएगा। अब ऐसा क्यों हुआ, ये आपको समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। कैसे समझना है ये जानना है आपको, तो कैसे करोगे, ये देखो, ये जो क्वेश्चन है ये बेसिकली कंस्ट्रेंट मोशन का क्वेश्चन है। किसका है? कंस्ट्रेंट मोशन का।
कंस्ट्रेंट मोशन का ये आपका क्वेश्चन है। ये देखो, जब ये u जो है u velocity से नीचे आ रहा है, ये ऐसे ऐसे जा रहा है, तो आप ध्यान से देखो ये जो v है, अगर मैं इस लाइन को पूरा ऐसे ड्रॉ कर दूं ऊपर की तरफ, तो इसका मतलब ये जो v है ये इस डायरेक्शन में ऊपर जा रहा है, बट ये जो v है, ये जो v है ये दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है ऐसे, ये v cos theta हो रहा है और ये v cos theta हो रहा है। तो इसका मतलब आप देख रहे हो जो u है वो v cos theta के इक्वल आ रहा है, ये जो u है वो v cos theta के इक्वल आ रहा है। आप जो है इस तरह से इसको देख सकते हो। कंस्ट्रेंट मोशन का क्वेश्चन है, क्यों? क्योंकि ये जो पॉइंट P जो है u velocity से जो नीचे जा रहा है और ये v velocity से ऊपर आ रहा है, इन दोनों का जो इफेक्ट है, इन दोनों का जो इफेक्ट है, इसका जो रिजल्टेंट है v, सॉरी सॉरी ये तो नेट रिजल्टेंट है ना v, ये जो v है ये रेड नेट है, ऐसे समझो ये नेट है या रिजल्टेंट है। किसका रिजल्टेंट है? ये रिजल्टेंट है आपकी इस वेलोसिटी का और इस वेलोसिटी का, ये दो वेलोसिटी निकल रही है, उनका रिजल्टेंट आपका v है। जब इन दोनों का रिजल्टेंट v है तो ये आपका देखो, ये u velocity से जो जा रहा था, यहां पर जो u आया, ये u जो है इस v का कंपोनेंट बनेगा, ऐसे ही इस v का ये वाला कंपोनेंट बनेगा v cos theta. तो एक तरह से ये जो v बन रहा है यहां पर मैंने बनाया ऊपर डायरेक्शन में, वो रिजल्टेंट है, ठीक है, क्योंकि इसका जो मोशन है ये, ये किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, ये बेसिकली इसके ऊपर डिपेंड कर रहा है u के ऊपर, इसीलिए तो इसको क्या बोला गया है, कंस्ट्रेंट मोशन बोला गया है। तो आप जो है इसको थोड़ा सा सोच समझ के कर सकते हो। एक तो ये तरीका है। दूसरा, अगर आप इसको टेंशन ट्रिक से करना चाहते हो, आप क्या करना चाहते हो, टेंशन ट्रिक, या फिर इसको ऐसा बोल सकते हो वर्चुअल वर्क मेथड। अगर आप इसको वर्चुअल वर्क मेथड से करना चाहते हो तो भी आप इसको उड़ा दोगे। कैसे उड़ाओगे जी? देखो इस क्वेश्चन के अंदर जो स्ट्रिंग है वो अनस्ट्रेचेबल है। कैसी है? अनस्ट्रेचेबल, यानी कि टेंशन हर जगह सेम है। तो मैं अब टेंशन ड्रॉ करने वाला हूं। जैसे मान लो तुमने फोर्स इस डायरेक्शन में लगाया तो ग्रीन कलर से टेंशन ड्रॉ करूंगा, ये टेंशन लगेगी ऊपर इस डायरेक्शन में, ऐसे इस पॉइंट पर टेंशन लगेगी, ऐसे यहां पर टेंशन लगेगी टी, इधर देखोगे तो ये टेंशन लगेगी, ठीक है जी, इधर देखोगे तो ये ग्रीन कलर से ये टेंशन, ऐसे यहां देखोगे तो कितनी हो जाएगी टू टी, इस पॉइंट पर देखोगे तो कितनी हो जाएगी टू टी, ठीक है, इधर देखोगे तो टी और इधर देखोगे तो टी, इधर देखोगे तो टी, और यहाँ पर ये you velocity से मूव कर रहा है, फोर्स लगाया लेट से, तो मैंने टेंशन ड्रॉ कर दिया। अब टेंशन ट्रिक में या वर्चुअल वर्क मेथड में आप जो है टेंशन इनटू वेलोसिटी का प्रोडक्ट निकाल लो। अगर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में तो माइनस ले लो और दोनों सेम डायरेक्शन में तो प्लस ले लो। देखो टी और यू दोनों अपोजिट डायरेक्शन में तो माइनस टी इंटू यू लिख सकता हूं। टेंशन ट्रिक के अंदर ये जो पुली होती है इसके अंदर नेट वर्क डन जीरो होता है, तो इसको छेड़ने की जरूरत नहीं है, इसको कंसीडर करो ही मत। बचा ये, अब इस पॉइंट पर आ गए हम। देखो इस पॉइंट से देखो ये टेंशन इस डायरेक्शन में है, टेंशन किस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में, वेलोसिटी इस डायरेक्शन में, तो इस वेलोसिटी का एक कंपोनेंट लोगे v cos theta, तो आप ऐसा कर लो यहां पर plus T into V cos theta, क्योंकि दोनों सेम डायरेक्शन में है, दोनों सेम डायरेक्शन में है। इसके बाद बात करते हैं इस वाले पार्ट की। इस वाले पार्ट में देखो तो टेंशन अपवर्ड और v cos theta ऊपर, तो ये भी टी वी कॉस थीटा। इस वाले पार्ट को छोड़ दो। देखो इस, इसको अलग-अलग तरीके से कोई भी बता सकता है, जैसे ही बोल देगा यहाँ जीरो है, वेलोसिटी यहाँ जीरो है, ये पॉइंट तो कांटेक्ट है, ये वेलोसिटी जीरो है, वो भी एक तरीका है। मैंने आपको क्या बताया, इस पुली के अंदर जो भी नेट वर्क डन है वो जीरो ले लेना है, ठीक है, यहाँ पर कुछ है ही नहीं, क्योंकि अगर आप इसको समझना चाहते हो तो एक वीडियो है, चैनल पर जाना और सर्च करना virtual work method. Virtual work method वाले वीडियो में ये मैंने बताया है कि किसी भी पुली के अंदर जो नेट वर्क डन आता है जब इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग होती है तो यहां पर क्या आता है, जीरो आता है, तो उसको छोड़ दोगे तो, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां से टीवी कॉस थीटा आ गया। इसके बाद अगर बात करें यहां पर इस पॉइंट पर, ठीक है, यहां पर कुछ करने की जरूरत नहीं है, यहां पर कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब बचा आपका क्यू, टी ऊपर है यू नीचे है, तो माइनस टी यू, ठीक है, ये आ गए आपके पॉइंट। अब ये सारे तो हमने कंसीडर कर लिए। अब ये वाला पॉइंट देख लो, यहां से लेके यहां तक वाला पॉइंट देखो, टू टी नीचे है, वेलोसिटी ऊपर है, तो minus two T into V, minus इसलिए लेगा अपोजिट डायरेक्शन है। इसकी बात करें इस पॉइंट की तो टेंशन टू टी ऊपर है, वेलोसिटी भी ऊपर है, तो plus two T into V that is equal to zero. यही तो वर्चुअल वर्क मेथड है, आप इसको सॉल्व कर लो। तो देखो क्या आ रहा है, two T V, two T V तो उड़ गया है ना, दो टी वी उड़ गए आपके, बचा क्या, ये टी यू, ये T U, minus two T U plus two T V cos theta. अब क्या कर लोगे इसको, ये जीरो है, जीरो के इक्वल करो, तो यहां से टी भी उड़ा दो, टू भी उड़ा दो, तो क्या आपको we cos theta जो है यू के इक्वल मिल रहा है?
ये भी एक तरीका है। तो उम्मीद करता हूं आप जो है किसी भी तरह से इस सवाल को कर सकते हो। यहां पर जो है ये कंस्ट्रेंट मोशन का ही क्वेश्चन है। तो हमने क्या किया, कंस्ट्रेंट मोशन में अगर हम देखें तो जो u, जब हम ये u इस डायरेक्शन में आ रहा है तो धीरे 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 जैसे हमने ड्रॉ किया ये u, तो हम जब भी इसको ब्रेक करते हैं तो जो रिजल्टेंट होता है उसको ध्यान में रखते हुए ब्रेक करते हैं, याद रखना। ऐसा नहीं है कि ये u हो गया तो तुमने बोला ये u, ऐसा भी कुछ होगा, कुछ ऐसे भी सोचेंगे जो v जो है वो u cos theta के इक्वल है, ये भी हो सकता है, ये भी आप सोच रहे होगे जो कि गलत हो जाएगा। सोचेंगे भाई ये u हो गया, हमें तो v बताना है, तो u cos theta is equal to v, ऐसे भी सोचेंगे, बट ये ऐसे नहीं करना है। आपको समझना कैसे है, ये जब ब्लॉक v velocity से ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है इस डायरेक्शन में, दैट मीन्स ये रस्सी इस डायरेक्शन में जा रही है, तो उन दोनों का रिजल्टेंट ही जो है ये v है, इन दोनों का जो रिजल्टेंट है वो v है। तो इसका मतलब आप इस रिजल्टेंट को ब्रेक करते हो, जैसे आप वेक्टर में करते हो, मान लो ये वेक्टर 10 न्यूटन का है, तो आप क्या करते हो, इस वेक्टर को ब्रेक करते हो, तो रिजल्टेंट को ब्रेक करते हो। कैसे, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तोड़ते हो, 10 कॉस थीटा, लेट से थीटा है तो 10 कॉस थीटा, और ये क्या हो जाता है आपका 10 साइन थीटा। आप हमेशा रिजल्टेंट को ब्रेक करते हो। बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पर जो है ये जो v है ये रिजल्टेंट है, आपने इसको ब्रेक किया v cos theta, इधर ब्रेक किया v cos theta. उम्मीद करता हूं अब ये समझ में आ गया होगा कि ये हुआ क्या है। तो ये आंसर भी गलत है, इस तरह से करोगे ये भी गलत हो जाएगा। तो आप जो है टेंशन ट्रिक से भी कर सकते हो या पुली ट्रिक, पुली ट्रिक से भी इसको कर सकते हो। उम्मीद करता हूं इस क्वेश्चन के अंदर जो भी डाउट आपका रहा होगा वो डाउट आपका जरूर क्लियर हुआ। अगर आपका डाउट क्लियर हुआ तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर आपका फिजिक्स के अंदर कोई भी डाउट है तो आपको इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है, चाहे वो थ्योरी का हो या किसी भी क्वेश्चन का हो। हमारा मकसद है टीच फ्री फॉर इंडिया, यानी कि आप इंडिया के आप किसी भी कोचिंग सेंटर में पढ़ो, चाहे फिजिक्स वाला में, एलन में, आकाश में, फिटजी में, कहीं भी, और आपका फिजिक्स के अंदर कोई डाउट है तो आपको करना क्या है, आपको अपना डाउट इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है, हम आपके डाउट का बेस्ट वीडियो सॉल्यूशन आपको बना करके देंगे। तो चलिए मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट डाउट में।